पिछले दो दिन से हम आपको रख रहे हैं अपडेटेड विद फैशन, ब्लिंग, ग्लामर एंड लॉट्स अफ गॉसिप अधी आई-आई-जेड़्यू और आज हम आपको देंगे आई-आई-जेड़्यू के थर्ड डे के अपडेट्स यहां हमें दिखी लॉट्स अफ बी टाउन अक्ट्विसस सिजलिंग अन दे रांप जहां महिमा चौदरी ने दिया काफी वक्त के बाद एक पब्लिक अपियरंस वही जीनत अमान ने भी रीक्रियेट किया अपने येस्टर येर्स का जलवा अपने ही गानों पर रांप वॉक करके साथ ही यहां दिखी सुनल चोहान और अमरिता राव भी वेल यहां पर ब्लिंग और ग्लैमर का जलवा तो बना ही रहा पर साथ साथ हमने निकाली काफी जीसी गॉसिप भी लेकिन सबसे पहले हम यहां आई इन सिजलिंग अक्ट्विसस के लुक को आपके लिए डिस्क्राइब कर देते हैं शुरुआत करते हैं महीमा चौदरी से जो की दिखी काफी वक्त के बाद महीमा चोज टू वेर अ कॉटन सारी गॉल्ड ब्रोकेट ब्लाउस के साथ इस रेड ब्लाक और वाइट कॉमिनिशन सारी में महीमा लग रही थी थोड़ी सी ओवर लगता है इस बीच महीमा अपने लाव हैनल्स पर काम कर रही थी इंस्टेड फिल्म्स जरा महीमा की ओवर साइजड कमर पर डालिये नजर जिसे वो कर रही थी इतनी अदाओं के साथ फ्लॉंट So not done महीमा हमने तो सुना है कि आप फिल्मों में कमबाक कर रही है यहीं हाल रहा तो कौन देखेगा आपको और लगता है शायद यहीं बात महीमा को भी कही न कहीं पता है इसलिए तो अपने कमबाक पर ऐसा रियाक्शन दिया उन्होंने I'm sure you're gonna watch me if I come चलिए अच्छा है महीमा आपको खुद ही इस बात का एहसास हो गया We hope that you do something about your weighty issues now वैसे यहाँ पर सिर्फ इसी issue के लिए महीमा नहीं आई limelight में क्योंकि जब मीडिया ने उनसे उनके divorce के बारे में पूछना चाहा सवाल तो किसी ने बीच में आकर बचा लिया महीमा को और ये शक्स थी जीनतमान Well yes, जीनतमान ने यहाँ एक black golden brocade अनारकली सूट में राम पर अपना जलवा तो दिखाया ही लेकिन साथ ही में, शी प्रूब तो बी अ करिंग गार्डियन फो महीमा तू जैसे ही बात निकली महीमा के डिवास की शी पॉइंट तोर्थ तोर्थ जीनतमान को और कर दिया है बट एक और ऐसा सवाल था जिसने उड़ा दी जीनत जी के चहरे का रंग और वो सवाल ये था कि उनका style icon कौन है जरा देखिये जीनतमान का reaction on this माइ style icon in Bollywood? ओके ओके जीनतमान को काफी शॉक लगा कि उनके जैसी stylish actress का भी कोई style icon हो सकता है भला बट इसी stylish actress के जूलरी के बारे में हमने spot की एक बात इसी जूलरी का इमिटेशन ही नहीं हुआ स्पॉट हमने तो एक और बात की notice इस जूलरी वीग का हिस्सा बनी दो actresses शेर करती हैं एक ही dream role जी हां सोनल चोहान और अमरिता राव दोनों बनना चाहती हैं अनारकली वो भी इसलिए क्योंकि दोनों को है ethnic jewelry पहनने का शॉक यहां प्रोफ प्रोफ बनने के खाईश रखने वाली ये डोनों अट्रिसस राम पर भी लग रहीं थी काफी अडॉरब जहां सोनल ने पहनी थी एक वाइट सारी विद अमरिता ने चूस किया एक बेबी पिंक गाउन और शी टीमद इट विद अड़ बेस्ट चोकर जो शायद था अमरिता की पिटीट बोडी के लिए थोड़ा सा लूस बदिस देम शुली झूली पिटीट आप अपना लूस नेक पीस संभालिये मेनवाइल हम बात कर लेते हैं सोनल से जिनने लडकों से जूलरी ऐसा गिफ्ट लेना कुछ खास पसंद नहीं है तरह देम अर मझा आप खास अधानन कर पोलीणों Right और रऊंगी सुनल की तो काफी समझ है But that's not the case with Zareen Khan कल Zoom की fashion police ने दीत ही Zareen को warning for flaunting her weighty issues yet again Day 2 पर Zareen ने पहना था एक ऐसा outfit जिसमें वो दिख रही थी काफी huge And on day 3 as well, she committed the same blunder Wearing a blue choni and a multi-colored lehenga hair tied up in a bun Zareen लग रही थी काफी matured and huge हमें तो ये समझ नहीं आरा Zareen के आप राम पर walk कर ही क्यों रही है अगर directors ने आपको इस रूप में देख लिया How do you think you will be able to compete with the actresses of your time? In all, IIJW का day 3 रहा as glamorous and blingy Just an advice to Zareen Khan अगर आप आने वाले दिनों में भी राम पर चलें तो please choose your wardrobe a little carefully this time Vakirti Tarang, Zoom, Mumbai । llesवी का I